दोस्तों, आपने YouTube पर ढेरों ऐसे वीडियो तो ज़रूर देखे होंगे जिनमें onion juice एप्लीकेशन से हेयर ग्रोथ के बढ़ चढ़ के दावे किए जाते हैं। मेरे चैनल पर भी मैंने बालों से संबंधित समस्याओं पर कई वीडियो बनाए हैं, लेकिन अभी तक किसी भी वीडियो में onion juice एप्लीकेशन की सलाह नहीं दी है, क्योंकि मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है कि मैं अपने सभी सब्सक्राइबर को सही सलाह दूँ और व्यूज़ पाने के लालच में किसी को गुमराह नहीं करूँ। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को onion juice एप्लीकेशन से संबंधित सारी जानकारी डिटेल में देना चाहती हूँ, ताकि आप लोग onion juice का इस्तेमाल बालों में सही तरीके से कर पाएँ। आज के वीडियो में मैं onion juice लगाने से बालों में क्या फ़ायदे होते हैं, किन लोगों को लगाना चाहिए, किन लोगों को नहीं लगाना चाहिए, onion juice लगाने से साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, कितनी देर ये लगाना चाहिए, कितने दिनों के गैप में लगाना चाहिए, क्योंकि onion juice को गलत तरीके से लगाया जाए तो हेयर ग्रोथ की बजाय हेयर फॉल शुरू हो सकती है और काले बाल सफ़ेद भी हो सकते हैं। अगर आप सभी जानकारी को डिटेल में जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले जान लेते हैं कि onion juice लगाने से हमें क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। onion juice में नेचुरल सल्फर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। हमारे बाल जिस प्रोटीन से बनते हैं उसे केराटिन के नाम से जाना जाता है। केराटिन में भी सल्फर पाया जाता है। यही वजह होती है कि onion juice बालों को घना और मजबूत बना देता है। इसके अलावा onion juice में क्वेरसेटिन पाया जाता है जो कि पॉल्यूशन डैमेज से बचाता है। और onion juice एप्लीकेशन से स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है, जिसकी वजह से हेयर ग्रोथ होती है। onion juice में कुछ ऐसे विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि Healthy hair के लिए ज़रूरी होते हैं, जैसे कि vitamin C, manganese, copper. Onion juice में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी बहुत ज़्यादा होती हैं, जिसकी वजह से स्कैल्प में किसी भी तरह के फंगल या डैंड्रफ जैसी समस्याओं में फ़ायदा होता है। onion juice एप्लीकेशन से इतने ज़्यादा फ़ायदे होने के बावजूद भी मुझे कुछ सब्सक्राइबर ने बताया कि onion juice रेगुलर लगाने से उनके हेयर फॉल पूरी तरह से तो क्योर हो गए, पर grey hair की समस्या शुरू हो गई। मैं इसीलिए ये वीडियो बना रही हूँ ताकि आप लोग onion juice का बालों में सही तरीके से इस्तेमाल कर सकें और इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। Side effects of onion juice. Onion juice में सबसे ज़्यादा मात्रा में सल्फ़र होता है और बालों के लिए सल्फ़र बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, लेकिन कोई भी चीज़ सीमित मात्रा में ही आपको फ़ायदा पहुंचा सकती है। ज़रूरत से ज़्यादा कोई भी चीज़ फ़ायदे की बजाय नुकसान पहुंचाएगी। onion juice में जो तेज़ गंध आती है वो सल्फ़र की वजह से आती है। अगर आप अपने बालों में onion juice लगाकर उसे ओवरनाइट रख देते हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होगी, क्योंकि onion juice को हेयर रूट्स में लगाकर मैक्सिमम थर्टी मिनट तक रखना सेफ होता है।
और अगर 30 मिनट से ज़्यादा इसे रखा जाए तो आपके बाल रफ और ड्राई हो जाएंगे। ज़्यादा देर तक onion juice हेयर रूट में रहने से इरिटेट करेगा और हेयर फॉल शुरू हो सकती है। onion juice को बालों में डेली बेसिस पर ना लगाएं। अगर डेली बेसिस पर लगाया जाता है तो कोई ना कोई हेयर इश्यूज ज़रूर होने लगते हैं। हफ्ते में एक बार लगाना सेफ होता है, लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर प्रॉब्लम है तो आप हफ्ते में दो बार भी लगा सकते हैं, पर रोज़ाना लगाना सही नहीं होता है। आप लोग किसी भी यूट्यूब वीडियो को देखकर onion juice लगाना शुरू ना करें। हेयर ग्रोथ के लिए onion juice बालों में लगाने के पहले आपको अपनी शारीरिक अवस्था की जांच करनी चाहिए। कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं या कुछ ऐसी फिजिकल कंडीशंस होती हैं जिनमें onion juice नुकसान पहुंचा सकता है। आइए जान लेते हैं कि किन-किन लोगों को onion juice बालों में नहीं लगाना चाहिए। Number one, Migraine. जिन लोगों को Migraine की शिकायत होती है वो लोग अगर onion juice को बालों में अप्लाई करते हैं तो उनकी समस्या बढ़ सकती है। Number two, rheumatoid arthritis. Onion juice ठंडी तासीर का होता है। जिन लोगों को Rheumatoid Arthritis या संधिवात है उन लोगों के लिए onion juice नुकसानदेह हो सकता है। Number three, sinus and cold. जिन लोगों को साइनस, कोल्ड और कफ या स्नीजिंग जैसी समस्या होती है तो आपको बालों में onion juice नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि प्याज की तासीर ठंडी होती है और onion juice एप्लीकेशन से समस्या बढ़ सकती है। Number four, sensitive skin. Onion juice में हाई सल्फर होने की वजह से ये काफ़ी हार्श होता है। हार्श चीज़ें हमेशा Sensitive skin के लिए नुकसानदेह होती हैं, इसीलिए Sensitive skin वालों को onion juice का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। Number five, Allergy. कुछ लोगों को onion juice या सल्फर से Allergy की समस्या होती है। ऐसे लोगों को इसका इस्तेमाल नुकसानदेह हो सकता है। Number six, those who don't like onion smell. कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें ऑनियन की तेज गंध जरा भी पसंद नहीं आती है। ऐसे लोगों को भी इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। Number seven, chemically treated hair. Chemically treated hair में onion juice का डायरेक्ट यूज़ करना सही नहीं होता है। Number eight, weak and grey hair. जिन लोगों के बालों की जड़ें बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी हैं और हैवी हेयर फॉल हो रहा है, इसके अलावा जिनके बाल तेज़ी से सफ़ेद हो रहे हैं या बालों में ड्राइनेस बहुत ज़्यादा हो गई है, ऐसे लोगों को onion juice का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
Number nine, healthy hair. यदि आपके बाल काले, घने, लंबे हैं और आपको बालों से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आप onion juice का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, क्योंकि onion juice का इस्तेमाल बालों की समस्या को दूर करने के लिए एक ट्रीटमेंट की तरह किया जाता है। बिना वजह से इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। नंबर टेन, Frequent headache और Fever. अगर आपका शरीर बहुत कमज़ोर है, आपको ठंड बहुत ज़्यादा लगती है या आपके शरीर में बुखार बना रहता है या फिर अक्सर आपको सिर दर्द की समस्या रहती है तो भी onion juice को बालों में लगाना सही नहीं होता है। आइए जान लेते हैं कि किन-किन लोगों को onion juice का इस्तेमाल hair growth के लिए करना चाहिए। Number one, alopecia. Alopecia, जिसे हेयर पैच भी कहा जाता है, ये एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें बाल स्कैल्प के किसी भी एक हिस्से से गुच्छे के गुच्छे निकल जाते हैं और वो हिस्सा चिकना हो जाता है। Alopecia स्त्री और पुरुष दोनों में हो सकता है। ये बीमारी छोटे बच्चों में भी हो सकती है। इस बीमारी का एलोपैथी ट्रीटमेंट तो है, पर उस ट्रीटमेंट में सिर में इंजेक्शन दिए जाते हैं जिसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। Alopecia को आम भाषा में कहा जाता है कि बालों में कीड़ा लग गया है, क्योंकि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन ही होता है। अगर आपको इस तरह का हेयर पैच आ गया है तो आप कोई भी ट्रीटमेंट ना करें, सिर्फ onion juice लगाना शुरू करें। आपका हेयर पैच हंड्रेड परसेंट क्योर हो जाएगा। ये मैं दावे के साथ इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मेरे मामा जी का ट्रांसफ़र नाइजीरिया कंट्री में हुआ था। तब मेरी मामी जी बता रही थी कि सडनली इंडिया से नाइजीरिया के क्लाइमेट में शिफ्ट होने की वजह से मेरी मामी जी के बालों की लट की लट गिरने लगी और काफ़ी बड़ा हेयर पैच आ गया था। तब उन्होंने नाइजीरिया में किसी डॉक्टर से कंसल्ट किया था तो डॉक्टर ने सिर में छः इंजेक्शन मारने की सलाह दी। मेरी मामी जी सिर में इंजेक्शन नहीं लेना चाहती थी, इसीलिए उन्होंने onion juice डेली बेसिस पर लगाना शुरू कर दिया था और वो डेली onion juice सिर्फ पैच पर लगाती थी और 20 से 25 मिनट तक उसे ऐसे ही लगा रहने देती थी। उसके बाद नॉर्मल पानी से बाल धो लेती थी। तीन महीने के बाद उनका हेयर पैच पूरी तरह से ठीक हो गया था। इसीलिए अगर आपको Alopecia या हेयर पैच की प्रॉब्लम है तो आप डेली फ्रेश onion juice निकालकर उसे पैच पर कॉटन की सहायता से लगाकर लगभग 30 मिनट तक लगा रहने दें और 30 मिनट के बाद हेयर वॉश कर लें। इस स्थिति में आपको onion juice का इस्तेमाल डेली बेसिस पर करना है और सिर्फ पैच वाली जगह पर ही लगाना है, क्योंकि यहाँ पर हम onion juice का इस्तेमाल एज अ ट्रीटमेंट यूज़ कर रहे हैं। Number two, male pattern baldness.
पुरुषों में जब Male pattern baldness की समस्या की शुरुआत होती है, तब आप onion juice को बालों में ऑल्टरनेट डे लगा सकते हैं। साथ ही आप ऑनियन ऑयल का भी इस्तेमाल शुरू कर देना। ऑनियन ऑयल की रेसिपी पर मैंने एक वीडियो बनाया था, ऊपर आई बटन में उसकी लिंक दे रही हूँ, आप लोग ज़रूर देखना। Number three, for hair regrowth. अगर आपको onion juice का इस्तेमाल अपने बालों की अच्छी ग्रोथ के लिए करना है तो आप ताज़े प्याज के रस को कॉटन की सहायता से बालों की जड़ों में लगाकर 30 मिनट तक उसे बालों में लगा रहने दें और 30 मिनट के बाद माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर लें। लेकिन आप onion juice का इस्तेमाल हफ्ते में एक बार ही करना। हेयर रीग्रोथ के लिए बालों में onion juice का इस्तेमाल हफ्ते में एक बार करना काफ़ी होता है। इसके अलावा यदि आपकी बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रही है, तब आप onion juice का इस्तेमाल डायरेक्ट बालों में ना करके उसे dilute form में यूज़ करें। dilute form में यूज़ करने के कई तरीके होते हैं, उस पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगी। जाने से पहले मैं आप लोगों को एक बात फिर से क्लियर करना चाहूँगी कि onion juice का इस्तेमाल बालों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। इसमें मौजूद सल्फ़र बालों की ढेरों समस्याओं को दूर कर देता है, लेकिन यही सल्फ़र रेगुलर बालों में इस्तेमाल किया जाए तो हार्श होने की वजह से कुछ लोगों के लिए हानिकारक हो सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि onion juice के रेगुलर इस्तेमाल करने से आपके भी बाल सफ़ेद हो जाएंगे या आपकी भी हेयर फॉल शुरू हो जाएगी, पर कुछ लोगों को ऐसी समस्या हो सकती है। कुछ लोगों ने मुझे बताया है कि डेली onion juice का बालों में इस्तेमाल करने की वजह से उनके grey hair और हेयर फॉलिंग की समस्या शुरू हो गई। इसीलिए आप प्रिकॉशन के रूप में onion juice का इस्तेमाल करते समय इन नियमों को फॉलो करें ताकि आपको कोई भी परेशानी ना हो। नंबर वन, onion juice को बालों में ओवरनाइट नहीं लगाना है। नंबर टू, onion juice को बालों में सिर्फ 30 मिनट तक लगाना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं लगाना है। उसके बाद हेयर वॉश कर सकते हैं। Number three, onion juice daily नहीं लगाना है। अगर हेयर पैच है तब आप उस हेयर पैच वाली जगह पर डेली लगा सकते हैं, लेकिन 30 मिनट के लिए ही लगाना है। 30 मिनट के बाद हेयर वॉश कर लेना। नंबर फोर, अगर आप लाइफ में पहली बार onion juice लगा रहे हैं तो आप बालों में डायरेक्ट ना लगाएं। सबसे पहले उसका पैच टेस्ट ज़रूर कर लें। पैच टेस्ट करने के लिए आप थोड़ा सा onion juice हाथ के किसी भी हिस्से पर 30 मिनट तक लगाकर रख दें। 30 मिनट के बाद उसे धो लें। 30 मिनट के बाद जब आप देखेंगे कि उस हिस्से पर रैशेज़, सूजन या लाल स्किन हो गई है तो उस कंडीशन में onion juice आपको नहीं लगाना है। नंबर फाइव, हेयर रीग्रोथ के लिए onion juice हफ्ते में एक बार ही लगाना चाहिए। नंबर सिक्स, onion juice बालों में लगाने का 15 डेज़ या 30 डेज़ चैलेंज कभी भी ना लें। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आप onion juice का इस्तेमाल अपने बालों में बिना किसी डर के कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को मेरी ये जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझसे जुड़े रहने के लिए मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you दोस्तों, thank you.